नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभी आपके साथ। फिलहाल अगर आप इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि आखिर बिहार में ठंड कब यू टर्न लेगी और गुनगुनी धूप में आप बैठकर एंजॉय कर पाएंगे, तो आपको थोड़ा और इंतज़ार करना होगा। आपको बता दें कि मौसम वैज्ञानिकों की तरफ से लगातार इस बात की जानकारी दी जा रही है कि फिलहाल प्रदेशवासियों को ठंड से राहत नहीं मिलने वाली। इतना ही नहीं, बताया जा रहा है कि उत्तर पश्चिमी हवा के रुख की वजह से बिहार में ठंड का प्रकोप अभी कम नहीं होने वाला और इसी की वजह से लगातार न्यूनतम पारे में गिरावट दर्ज की जा रही है। ऐसे में मौसम वैज्ञानिकों का और क्या कुछ कहना है, आपको विस्तार में बताते हैं। बिहार में पिछले पाँच दिनों से शीतलहर का प्रकोप जारी है और तीन फरवरी तक लोगों को ठंड से कोई राहत मिलने की संभावना नहीं है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जताते हुए कहा है कि उत्तर पश्चिमी हवा के प्रभाव की वजह से न्यूनतम तापमान में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है और patna में ठंड ने पिछले दस वर्षों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। रविवार को patna का न्यूनतम तापमान तीन दशमलव एक डिग्री रहा, जो कि विगत दस वर्षों में दूसरे स्थान पर रिकॉर्ड किया गया। वहीं गया का न्यूनतम तापमान तीन दशमलव चार डिग्री रिकॉर्ड हुआ। इसके अलावा आरा, बक्सर, भागलपुर, मुजफ्फरपुर के लोग भी ठंड से बेहाल रहे। जमुई में आठ दशमलव पाँच, बक्सर में सात दशमलव पाँच, शिवहर में आठ दशमलव दो, वाल्मीकि नगर में छः, भोजपुर में छः दशमलव आठ डिग्री, पूर्णिया में नौ दशमलव नौ, मुजफ्फरपुर में नौ दशमलव छः, छपरा में सात दशमलव एक, सुपौल में आठ दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। बहरहाल ठंड की वजह से जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त है और शाम ढलते ही खासकर गरीबों और राहगीरों की मुसीबतें बढ़ने लगती है। शीतलहर को देखते हुए patna जिला प्रशासन के निर्देश पर एक सौ सत्ताईस जगहों पर अलाव जलाए जा रहे हैं, लेकिन इस ठंड में सरकारी इंतजाम भी नाकाफी साबित हो रही है। हालांकि मौसम विभाग ने चार फरवरी के बाद पूर्वा हवा से ठंड में कमी आने की संभावना जताई है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो दिन में मौसम शुष्क रहने की वजह से न्यूनतम तापमान में हल्की वृद्धि देखी जा रही है, लेकिन रात में तापमान में भारी गिरावट हो रही है, जिससे सावधानी बरतने की जरूरत है। इसके अलावा ठंड की वजह से ब्रेन स्ट्रोक और लकवा समेत कई बीमारी के भी लोग शिकार हो रहे हैं। यही नहीं, अस्पतालों में ब्रेन स्ट्रोक और लकवा के मरीजों में इजाफा देखने को मिल रहा है। तो आपको बता दें कि मौसमविदों का कहना है कि जिस तरीके से पश्चिमी हवा चल रही है, उसके रुख से प्रदेशवासियों को अभी फिलहाल ठंड से निजात नहीं मिलने वाली है। हालांकि शुष्क हवाओं की वजह से थोड़ी सी ठंड से राहत दिन भर मिलती है, लेकिन रात में भारी तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है। ऐसे में आपको अपना खास ख्याल रखने की ज़रूरत है। हम भी आपसे यही अपील करेंगे कि आप अपने आप को सुरक्षित रखें, सतर्क रहें, क्योंकि पिछले दस सालों का रिकॉर्ड इस बार राजधानी patna में टूटा है, यानी कि तीन दशमलव एक डिग्री पारा दर्ज किया गया है।
फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।